नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड में अक्सर देखा गया है कि घटिया से घटिया फिल्म भी कई कई करोड़ रुपए का बिजनेस कर जाती है। फिल्म कितनी भी घटिया हो, लेकिन उसे ऐसा बताया जाता है या लोगों के सामने ऐसा परोसा जाता है कि यही फिल्म सदी की सबसे बेस्ट फिल्म है। उदाहरण के लिए शाहरुख खान की हैप्पी न्यू ईयर, अक्षय कुमार की हाउसफुल फोर, सलमान खान की रेस थ्री और आमिर खान की ठग्स ऑफ हिंदुस्तान। ये ऐसी फिल्में थी जो रिलीज होते ही लोगों ने पूरी तरह नकार दी, लेकिन फिर भी रिलीज के समय इनका कलेक्शन बढ़ा चढ़ाकर बताया गया। इसका कारण ये था कि लोग अच्छा कलेक्शन सुनकर फिल्म देखने तो ज़रूर जाएंगे, क्योंकि हम लोगों की साइकोलॉजी यही है कि फिल्म पैसे कमा रही है तो अच्छी ही होगी। फिल्म के हर हफ्ते के कलेक्शन बताते हैं फिल्म क्रिटिक्स, और फिल्म क्रिटिक्स को ये आंकड़े बताए जाते हैं फिल्म के प्रोड्यूसर द्वारा। ये सारा गेम लोगों का ब्रेन वॉश करने का होता है। लोगों का ब्रेन वॉश करके ये लोग दबंग जैसी मूवी को भी 200 करोड़ रुपए से ऊपर का कलेक्शन करवा देते हैं। बॉलीवुड में फिल्मों का भविष्य तय करते हैं फिल्मों के क्रिटिक्स। जैसे ही फिल्म रिलीज होने वाली होती है तो फिल्म के बारे में ऐसे बज़ बनाया जाता है, ऐसा बज़ क्रिएट किया जाता है कि आने वाली फिल्म साल की सबसे बेस्ट फिल्म है। रिलीज के बाद लोग फिल्म को पूरी तरह नकार देते हैं, लेकिन फिल्म क्रिटिक्स झूठे कलेक्शन आंकड़े लोगों को दिखा दिखाकर गुमराह करते रहते हैं। बॉलीवुड में बहुत सारे फिल्म क्रिटिक्स हैं जो फिल्मों का रिव्यू करते हैं। राजीव मसंद, तरण आदर्श, अनुपमा चोपड़ा, कोमल नाहटा, उत्पल दत्त, नम्रता जोशी, विकास मिश्रा, मयंक शेखर, विनायक चक्रवर्ती, राम कुमार सिंह, सुकन्या वर्मा, भावना सोमाया, ऐसे और भी बहुत सारे नाम हैं जो फिल्मों को रिव्यू करते हैं। कहने को ये फिल्म क्रिटिक्स अलग-अलग अखबारों, मैगजीन्स और न्यूज़ पोर्टल से जुड़े हुए लोग हैं, लेकिन काम ये फिल्मी कलाकारों के लिए ही करते हैं। जब भी किसी इंसाइडर की या नेपो किड की फिल्म आएगी तो ये लोग चापलूसी करना शुरू कर देते हैं। कोमल नाहटा को आप सब लोग अच्छे से जानते होंगे, कैसे हर तीसरे दिन अपने शो में अलग-अलग कलाकारों को लेके आता है। ये कोमल नाहटा जैसे फिल्म क्रिटिक्स की चापलूसी का ही परिणाम होता है कि इसके शो में इतनी आसानी से बड़े-बड़े कलाकार आ जाते हैं। ऐसा शो सिर्फ कोमल नाहटा ही नहीं चलाता, बल्कि सभी लोग चलाते हैं जो फिल्मों का रिव्यू करते हैं। दरअसल जितने भी लोग फिल्मों का रिव्यू करते हैं, ये सब पैसे लेकर फिल्मों का रिव्यू करते हैं। इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि फिल्म अच्छी है या बुरी है। कई बार तो ऐसा होता है कि ये लोग बिना फिल्म को देखे हुए, यानी फिल्म को ये लोग देखते भी नहीं हैं और फिल्म को पैसे लेकर रिव्यू कर देते हैं। फिल्मों को ना सिर्फ अच्छा रिव्यू करने के लिए इनको पैसे दिए जाते हैं, बल्कि जो आउटसाइडर होते हैं, यानी जो नॉन नेपो किड्स होते हैं, उनकी फिल्मों को ख़राब रिव्यू करने के लिए भी इनको पैसे दिए जाते हैं। सुशांत सिंह राजपूत की एक दो फिल्मों को छोड़ दिया जाए तो उनकी ज़्यादातर फिल्मों को इन्हीं फिल्म क्रिटिक्स ने एक एक दो दो स्टार दिए हैं और इतनी ख़राब रेटिंग दी है कि उसका असर फिल्म के कलेक्शन पर पड़ता था।
और ये सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत की बात नहीं है, विद्युत जामवाल, मनोज वाजपेयी, रणदीप हुड्डा, अमित साध जैसे आउटसाइडर की फिल्म को भी ये लोग एक से दो स्टार से ज़्यादा नहीं देते हैं। राजीव मसंद ने अपनी पूरी ज़िंदगी फिल्मों का रिव्यू कर करके बड़े बड़े फिल्मकारों की चापलूसी ही की थी और उसका इनाम उसे धर्मा प्रोडक्शन के करण जौहर ने अपनी कंपनी में काम देकर किया। अब राजीव मसंद जो है फिल्मों का रिव्यू नहीं करता क्योंकि वह धर्मा प्रोडक्शन में as a C O O appoint हो चुका है। इसी तरह अनुपमा चोपड़ा खुद विधु विनोद चोपड़ा की वाइफ है और इंडस्ट्री से उसका खुद का कनेक्शन है, तो वह इंडस्ट्री के हिसाब से ही चलेगी। ऐसे ही बाकी के फिल्म क्रिटिक्स हैं जो पैसे के दम पर फिल्मों का रिव्यू करते हैं। फिल्म को ये लोग जितना ज़्यादा अच्छा बताएंगे, उसकी जितनी तारीफ़ करेंगे, फिल्म को देखने के लिए लोग भी उतने ही ज़्यादा आते हैं। यही फिल्म क्रिटिक्स होते हैं जो आउटसाइडर पर उल्टे सीधे आर्टिकल लिखते हैं और उन्हें हमेशा अंडर एस्टिमेट करते हैं, क्योंकि आउटसाइडर्स की बुराई करने के लिए इन्हें ऊपर से पैसे दिए जाते हैं। आप जब भी किसी फेमस फिल्म क्रिटिक्स का रिव्यू पढ़ेंगे तो ये बात नोटिस करना कि बॉलीवुड के इनसाइडर और नेपो किड की फिल्म को ये लोग कभी भी ख़राब नहीं कहेंगे, हमेशा फिल्म की तारीफ़ करेंगे और ऐसी बकवास फिल्म के कलेक्शन को हमेशा बढ़ा चढ़ा कर बताएंगे, चाहे फिल्म कितनी ही बकवास क्यों ना हो। आज के बाद फिल्मों का रिव्यू देखते समय सबसे पहले ये ज़रूर देखना कि रिव्यू देने वाला कौन है और उसी हिसाब से समझ जाना कि फिल्म का रिव्यू पैसे देकर दिया गया है या ईमानदारी से। ये लोग अपने रिव्यू से लोगों को गुमराह करने का काम करते हैं ताकि लोगों को फिल्म पसंद नहीं भी आ रही है तो भी फिल्म को अच्छा बताकर लोगों को पागल बनाया जाए। फिल्म क्रिटिक्स किसी ना किसी टीवी चैनल, अखबार या मैगजीन से जुड़े हुए होते हैं, तो ये लोग कुछ फिल्म मेकर्स और एक्टर्स के कहने पर ब्लाइंड आर्टिकल भी लिखते हैं। ब्लाइंड आर्टिकल फिल्म के लिए भी हो सकता है और एक्टर के लिए भी। इन्हीं फिल्म क्रिटिक्स के द्वारा लिखे गए सभी आर्टिकल सिर्फ और सिर्फ आउटसाइडर के खिलाफ होते हैं और कुछ नहीं, ताकि उनकी जो इमेज है उसको ख़राब किया जा सके।